दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Beckmann rearrangement रिएक्शन के बारे में। एंड ये रिएक्शन जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने जो है आपको लास्ट के वीडियो में जो मैंने आपको रिएक्शंस पढ़ाई थी, उसमें जो है मैंने आपको बताया था कि Beckmann rearrangement rearrangement से जो है बहुत सारे क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। एंड इस बार जो भी एम एस एंट्रेंसेस होंगे, लाइक आपके जे के तो हो ही चुके हैं, लेकिन जो आपके बी के हैं या फिर डी के हैं या फिर जो सी यू के जो होने वाले हैं, उसमें आपको जो है इससे जो है आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। एंड एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर रिएक्शन है, तो इसके बारे में जो है मैं आपको शॉर्टली बहुत अच्छी तरीके से बताने की कोशिश करूंगा। इसलिए आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को जो है एंड तक देखना। एंड उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना यहाँ पे जो है, because मैं आप सभी के लिए इस तरह की वीडियोस जो है लेकर के आता रहता हूँ। तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं Beckmann rearrangement के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या होता है ना, ये एक rearrangement रिएक्शन है जिसमें जो है आपका ऑक्सीम जो होता है ना, ऑक्सीम का जो है rearrangement रिएक्शन होता है। एंड एक जो है आपको अगर आप साइक्लिक कंपाउंड की तरह बात करें या फिर नॉर्मली चेन में जो है आपको एक एमाइड का जो है फॉर्मेशन होता है, इस तरीके से हम कह सकते हैं। तो ये जो रिएक्शंस होते हैं मेनली आपका एसिड के प्रेजेंस में होते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको मेन समझने वाली बात क्या है कि rearrangement होते कैसे हैं या इसके मैकेनिज्म कैसे होते हैं। एंड मेनली जो है आपको इसके लिए रिएक्टेंट को पहचाना है एंड बाकी बात जो है आप रिएक्शंस को कर सकते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पे अगर आप रिएक्टेंट देखो तो यहाँ पे देखो रिएक्टेंट कुछ इस तरीके से जो है double bond N O H होता है, इस तरीके से रिएक्टेंट होता है आपका इस तरीके से दिया हुआ। तो ये रिएक्टेंट के थ्रू जो है आपका ये रिएक्शन होता है। सबसे पहले क्या होता है देखो यहाँ पे नॉर्मली पहले इस रिएक्शन के बारे में बताई गई है एंड उसके बाद में जो है हम यहाँ पे आगे इसका मैकेनिज्म भी जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो यहाँ पे H two S O four दिया जाता है एंड यहाँ पे जो है कैप्रोलेक्टम का जो है आपका फॉर्मेशन हो जाता है। एंड मेनली इसके ऊपर में ही जो है आपको बीएचयू में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जब आप जो है यहाँ पे साइक्लोहेक्सेनोन को जो है साइक्लोहेक्सेनोन को जब आप जो है N H two O H के साथ जब आप रिएक्शन कराओ तो क्या फॉर्म होगा ए में, तो ए में आपका ये फॉर्म होगा। एंड जब ये फॉर्म हो जाएगा तो उसके बाद उससे क्या फॉर्म होगा, तो कैप्रोलेक्टम फॉर्म होगा। एंड जब इसे आप बेस दे देते हो तो ये आपका नाइलॉन का फॉर्मेशन कर देता है। तो ये रिएक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, इस रिएक्शन को जो आप याद रखना, ये रिएक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप पॉलीमर्स में आपने जरूर पढ़ा होगा। तो अब जो हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं अपने मैकेनिज्म्स के बारे में। तो सबसे पहला यहाँ पे आप देखो मैकेनिज्म के लिए, तो यहाँ पे देखो रिएक्टेंट आपको कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, double bond N O H. सबसे पहले यहाँ पे क्या होता है कि जब आप H two S O four दोगे, ओके, जब आप H two S O four दोगे तो ऑक्सीजन जो होगा ना, ऑक्सीजन का लोन पेयर जो है H two S O four का एच प्लस को जो है एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा एंड इस तरीके से यह एब्स्ट्रैक्ट करने के बाद में जो है आपका ओ एच टू का जो है इस तरीके से फॉर्मेशन कर देता है। अब यहाँ पे मेन आती है आपकी rearrangement. अब rearrangement के लिए जब तक आपको यहाँ पे कोई स्टीरियो मेंशन नहीं है तब तक आप नॉर्मली रिएक्शन करा सकते हो। यहाँ पे देखो दोनों साइड जो है इक्विवेलेंट है, तो हम क्या करेंगे, ये जो बॉन्ड यहाँ पे माइग्रेट हो रहा है नाइट्रोजन के पास में, यहाँ पे आप देख सकते हो ये बॉन्ड जो है आपका नाइट्रोजन के पास में जो है ये वाला कार्बन जो है आपका माइग्रेट होकर चला गया। अब जब जैसे ही यहाँ चला जाएगा तो आपका जो है यहाँ पे न्यू रिंग का फॉर्मेशन हो जाएगा। मतलब पहले जो है आपका सिक्स मेंबर रिंग का फॉर्मेशन था एंड यहाँ पे जैसे ही ये माइग्रेट चला जाएगा इस तरीके से तो ये वाटर जो है इस तरीके से लिबरेट कर जाएगा। एंड लिबरेट करने के बाद में आप चेक करोगे तो सबसे पहले देखो वन then two then three four five six seven member ring का जो है फॉर्मेशन हो जाएगा, जिसमें जो है आपका कुछ इस तरीके से जो है डबल बॉन्ड का जो है यहाँ पे सी डबल बॉन्ड एन का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब जो है यहाँ पे ये बॉन्ड जो है माइग्रेट किया होगा, इसलिए यहाँ पे जो है एक आपका पॉजिटिव चार्ज जो है चला आएगा। तो यहाँ पे जो है आपको अभी तक समझ आया होगा। अब देखो नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, यहाँ से जो वाटर लीव किया है वो वाटर फिर से जो है यहाँ पे इस कार्बोकेटायन पे अटैक करता है एंड अटैक करने के बाद में जो है आपका कुछ इस तरीके से फॉर्मेशन हो जाता है। मेनली यहाँ पे जो है ओ एच टू का जो है ओ एच टू पॉजिटिव का फॉर्मेशन होगा, तो यहाँ पे ये एच जो है लीव कर जाएगा एंड यहाँ पे जो है आपका ओ एच का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, यहाँ पे यहाँ पे जो है आपका यहाँ पे टोटोमेरिज्म होगा या फिर कीटो इनोल टोटोमेरिज्म आप कह सकते हो। यहाँ पे जो ओ के साथ इस तरीके से एच है ये इस तरीके से चला जाएगा एंड ये बॉन्ड इस तरीके से चला जाएगा एंड यहाँ पे जो है आपका हाइड्रोजन चला आएगा। तो इस तरीके से जो है आपका साइक्लिक एमाइड का जो है फॉर्मेशन हो जाएगा एंड इसे ही आप कैप्रोलैक्टम कहते हो। तो ये इसका मैकेनिज्म होता है बेसिक यहाँ पे, तो इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना। अब देखो यहाँ पे क्या है, ओके, तो ये इस चीज़ों का आप यहाँ पे ध्यान देना। अब हम बात करने वाले हैं अपने नेक्स्ट यहाँ पे चीज़ जो है, जैसे देखो अभी हमने उस रिएक्शन के बारे में बात की, तो अब यहाँ पे देखो अब हमने क्या ले लिया यहाँ पे जो पी एच डबल बॉन्ड जो है आपका ओ एच दिया हुआ है इस तरीके से। अब जो है इसे हमने फिर से जो है यहाँ पे एच प्लस दे दिया। अब जैसे ही आप एच प्लस दे दोगे ना तो इस केसेस में क्या होता है, जब आप फिनाइल जो आपको दिया हुआ होता है ना, जब आपको यहाँ पे फिनाइल दिया हुआ होगा उस केसेस में आपके क्या होंगे, यहाँ पे देखो ये जो फिनाइल होगा ना ये इस तरीके से माइग्रेट कर जाता है एंड जो ये OH है इस तरीके से लिबरेट कर जाता है। ओके, because यहाँ पे कोई साइक्लिक चीजें प्रेजेंट नहीं है। ओके, जैसे ऊपर में हमारा साइक्लिक इस तरीके से जो है आपका प्रेजेंट था डबल बॉन्ड ओ, उस तरीके की चीजें हमारी यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है। तो ये जो लोन पेयर होता है ये इस तरीके से वापस चलाता है एंड हमारा जो है कुछ इस तरीके से जो है आपका यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे जो है आपका नाइट्रीनियम आयन का जो है फॉर्मेशन हो जाता है। तो इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना। अब नेक्स्ट केस में क्या है, यहाँ पे नाइट्रोजन पे जो है आपका पॉजिटिव चार्ज चलाता है, तो यहाँ पे जो है पॉजिटिव चार्ज नाइट्रोजन पे बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होता है। देखो यहाँ पे जो भी मैं रिएक्शंस बता रहा हूँ ना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ये सारी सारे रिएक्शंस को जो है आप बस ध्यान देना तो आपको एग्जाम्स में जो है क्वेश्चंस बन जाएंगे इस तरीके से। यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, जो ओ एच टू होगा ना वो ओ एच टू इस कार्बन पे अटैक करेगा एंड नाइट्रोजन पे जो आपका पॉजिटिव है उसे इस तरीके से जो है आपका न्यूट्रलाइज कर देगा एंड आपका जो है इस तरीके से कंपाउंड का जो है फॉर्मेशन हो जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, ये इस तरीके से अरेंजमेंट होगा कीटोन एंड टोटोमेरिज्म करके एंड यहाँ पे जो है एक कीटोन का आपका फॉर्मेशन होगा, यानी टोटल जो है यहाँ पे एमाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो इस तरीके से जो आपका रिएक्शन होता है। ओके, तो इन चीज़ों का आप यहाँ पे ध्यान देना। अब हम बात करने वाले हैं अपने नेक्स्ट, यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है, जस्ट लाइक मान लो कि अब हम यहाँ पे मेनली बात करने वाले हैं कि कौन सा जो है ओ एच माइग्रेट करेगा, यानी कौन सा ओ एच नहीं कौन सा ग्रुप जो है माइग्रेट करेगा अगर आपको स्टीरियो की बात कही जाएगी। नॉर्मली तो हमने यहाँ पे अभी तक माइग्रेट किसी को भी करा दिया जब सारे जो है बॉन्ड्स इक्विवेलेंट थे, यानी ऊपर में जो भी पी एच पी एच जो है इक्विवेलेंट थे या बाकी चीजें थी। लेकिन इस केसेस में देखो क्या होता है, जैसे कि मैंने अभी आपको ऊपर मैकेनिज्म बताया है, तो इस केसेस में मैं अभी आपको मैकेनिज्म नहीं बताऊंगा, डायरेक्टली मैं आपको प्रोडक्ट बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे देखो क्या है, अभी जो है आपको यहाँ पे ऑक्साइम जो है बनता कैसे है, तो जब आप N H two O H दे देते हो इस केसेस में, तो देखो रिएक्शन कैसे करना है, यहाँ से दो एच निकालना एंड यहाँ से ये ऑक्सीजन हटा देना, तो आपका डबल बॉन्ड एन ओ एच जो है फॉर्मेशन हो सकता है। अब मेन इंपॉर्टेंट क्या है कि ये ओ एच जो है ये दो तरीके से हो सकती है। एक केस में क्या हो सकता है, ये आपका राइट साइड में हो सकता है, एक केस में आपका ये लेफ्ट साइड में हो सकता है। ओके, तो अब यहाँ पे जो है अगर आपको स्टीरियो इस तरीके से एग्जामिनर जो है मेंशन करके देगा, यानी ट्रांस एंड सिस मेंशन करके देगा, तो ऑलवेज इस चीज़ को आप ध्यान देना कि जैसे आप यहाँ पे A L two O three के केसेस में जो है क्या करता है ना, ऑक्सीजन का जो लोन पेयर है एल्यूमिनियम का वेकेंट ऑर्बिटल जहाँ पे प्रेजेंट होता है उसमें अटैक करके जो है ओ एच को एक बहुत अच्छा लिविंग ग्रुप में जो है ये कन्वर्ट कर देता है एंड कन्वर्ट करने के बाद में ये लीव कर सकता है। मेनली यहाँ पे A L two O three का जो है मेनली यही वर्क किया जाता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि जैसे मैंने बोला ये ओ एच का एंटी वाला माइग्रेट करेगा, तो देखो सिंपली आपको करना क्या है, ओके सिंपली आपको करना क्या है, जैसे कि मैंने बोला कि आपका एक एमाइड बनता है यानी एन एंड एच एंड यहाँ पे जो है सी डबल बॉन्ड ओ का जो है फॉर्मेशन होता है। तो इसके बारे में हम यहाँ पे रिएक्शंस करते हैं। सबसे पहले देखो क्या है यहाँ पे कि आपको पता है ये ओ एच का एंटी ग्रुप जो है आपका ये वाला ग्रुप है, तो आपको सिंपली करना क्या है, इस ग्रुप को जो है यहाँ पे माइग्रेट कर देना है एंड ये ओ एच को जो है लीव करा देना है। ओके, जैसे ये लीव कर जाएगा तो ये ग्रुप जो है नाइट्रोजन के पास चला जाएगा। देखो ये ग्रुप जो है नाइट्रोजन के पास चला गया एंड आपको पता है कि जो ग्रुप नाइट्रोजन के पास चला जाएगा एंड उसके बाद में जो है आपका इस तरीके से जो है एमाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा, मतलब एन के बगल में जो है एक डबल बॉन्ड ओ एंड जो ग्रुप प्रेजेंट था वही ग्रुप आपका फिर से यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि मैंने अभी ऊपर मैकेनिज्म किया है, आप भी कर लेना। अब इस केसेस में देखो इस रिएक्शन में क्या होगा, इस केस में देखो क्या होगा ना, ये ओ एच लेफ्ट में मतलब इसका एंटी ग्रुप ये है, तो आप सिंपली क्या करोगे इस ग्रुप को यहाँ माइग्रेट कर दोगे एंड यहाँ पे एक डबल बॉन्ड ओ लगा दोगे। देखो हमने भी वही किया है, यहाँ पे ये ग्रुप माइग्रेट कर दिया एंड इस तरीके से डबल बॉन्ड ओ लगा दिया। ये आपका जो है शॉर्ट ट्रिक है। तो इन चीज़ों का जो है आप यहाँ पे ध्यान देना। ओके, इन चीज़ों का आप यहाँ पे ध्यान देना। ओके, अब देखो नेक्स्ट यहाँ पे बात करने वाले हैं हम यहाँ पे, देखो यहाँ पे कुछ रेशियोज दी हुई है। ओके, यहाँ पे रेशियोज दी हुई है सेवेंटी इस टू जो है आपका twenty five and seventy five is to twenty seven, मतलब यहाँ पे जो है मेनली ये बल्कि ग्रुप तो ये ओ एच जो है राइट साइड में जाने की ही कोशिश करेगा, because यहाँ पे देखो ये ज़्यादा बल्कि ग्रुप है ना तो ये ओ एच इधर रहना नहीं चाहेगा, तो इसका रेशियो कम होता है, इसका रेशियो ज़्यादा होता है। बट मैं यहाँ पे जो है आपको मेनली मैकेनिज्म के बारे में समझाने की कोशिश कर रहा था। तो ये हमारी Beckmann rearrangement थी। अब सिमिलरली जो है इस केस में देखो क्या है कि आपको ये रिएक्टेंट दिया हुआ है एंड यहाँ पे जो है हमने एन एच टू ओ एच ले लिया, तो इस केस में फिर से जो है दो चीज़ें का फॉर्मेशन हो सकता है, या तो राइट में हो सकता है या तो लेफ्ट में हो सकता है। एंड जैसे कि मैंने आपको ट्रिक बताया, इस ग्रुप को आपको नाइट्रोजन पे माइग्रेट कर देना है एंड ये जो कार्बन है ना यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ लगा देना है। तो देखो इस ग्रुप को हमने नाइट्रोजन पे माइग्रेट कर दिया एंड इस कार्बन पे जो है हमने डबल बॉन्ड ओ लगा दिया एंड ये ग्रुप जो था हमारा वही ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट है। सिमिलरली नेक्स्ट केस में यहाँ पे देखो ये दिया हुआ है, तो इस ग्रुप में जो है इससे आप माइग्रेट कर देना एंड इस कार्बन पे जो है ये जो कार्बन दिख रहा है यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ लगा देना, तो आपका जो है इस केस में फिर से जो है इसका फॉर्मेशन हो जाता है। एंड रेशियोज की बात करो तो इसका एटी, एटी सिक्स परसेंट होता है एंड इसका 88% होता है, लेकिन यहाँ पे 14 एंड इसका जो है 12% होता है, मतलब ये ज़्यादा प्रीफर होता है because यहाँ पे ये ग्रुप के कारण जो है ये यहाँ पे स्टेरिक कर सकता है। तो ये चीज़ को आप ध्यान देना। तो ये आपका Beckmann rearrangement है। अब सिमिलरली जो यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स है, लेकिन उससे ज़्यादा हमारा इंपॉर्टेंट चीज़ है Beckmann fragmentation reaction. Okay, Beckmann fragmentation reaction के बारे में जो है हम यहाँ पे बात करते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखो क्या होता है, जब आपको यहाँ पे थ्री डिग्री जब आप लेते हो ना, जब आप थ्री डिग्री इस केसेस में लेते हो, जैसे अभी हमने ऊपर जितना भी यहाँ पे अल्काइल ग्रुप लिया है उसमें normally two degree one degree and इस तरीके से नॉर्मल चीज़ें ली हुई है। लेकिन जब आप जो है हम यहाँ पे थ्री डिग्री लेते हैं तो इस केस में जो है Beckmann Fragmentation रिएक्शन होती है। कैसे होती है चलिए हम यहाँ बात करते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है, एक रिएक्टेंट दिया हुआ है। तो रिएक्टेंट में यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये इस तरीके से थ्री डिग्री दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे आप क्या एक्सेप्ट, यहाँ पे जो है एक्सपेक्ट करोगे कि जैसा कि मैंने बोला कि यहाँ पे जो है ये ओ एच के एंटी में ये ग्रुप प्रेजेंट है, इससे आप इस तरीके से जो है माइग्रेट करा देना एंड यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ लगा देना, मतलब आप इस तरीके से प्रोडक्ट बना दोगे। ओके, इस तरीके से आप प्रोडक्ट बना दोगे, या फिर आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे जो पीएच वाला ग्रुप दिया हुआ है, ओके, यहाँ पे जो है आपको क्या लिखा हुआ है, आप क्या करोगे इस पीएच वाला को यहाँ माइग्रेट कर दोगे एंड यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ लगा दोगे, ये आपका जो है एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट जो है हो जाएगा। ओके, लेकिन जो है इस केस में ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे आप अगर चेक करोगे ऐसा प्रोडक्ट बिल्कुल नहीं होगा, यही होता है Beckmann Fragmentation. यहाँ पे जो है प्रोडक्ट आपका फॉर्मेशन होता है कुछ इस तरीके का, यहाँ पे जो है क्रॉस ओवर प्रोडक्ट यहाँ पे फॉर्मेशन हो सकता है, यानी ये जो पीएच वाला जो है ये यहाँ पे आप देख सकते हो नाइट्रोजन पे आया हुआ है एंड ये थ्री वाला ग्रुप जो है यहाँ पे आया हुआ है। कैसे आया हुआ है चलिए हम यहाँ पे बात करते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पे आपको जो यहाँ पे रिएक्टेंट दिए हुए हैं, ओके, जब आप यहाँ पे थ्री डिग्री लोगे ना तो थ्री डिग्री केसेस में क्या होता है कि ये जो बॉन्ड यहाँ पे प्रेजेंट होता है अभी तक जो हम यहाँ पे माइग्रेट करते आए हैं नाइट्रोजन के पास में, लेकिन यहाँ पे जो है Fragmentation होती है। कैसे होती है देखो मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे जो है यहाँ पे बॉन्ड शिफ्टिंग होता है, यानी ये बॉन्ड शिफ्ट होकर जो है यहाँ पे कार्बन एंड नाइट्रोजन के पास में जो है चला आएगा एंड ये जो है इस तरीके से यहाँ पे जो है वाटर लीव कर जाएगा। यानी यहाँ पे मेनली क्या हो जाएगा ना, यहाँ पे ये जैसे ही लीव किया तो यहाँ पे इस तरीके से जो है आर वन के साथ में यहाँ पे कार्बोकेटायन का जो है फॉर्मेशन हो जाएगा, because यहाँ पे बॉन्ड का जो है ब्रेकिंग हो गया। एंड यहाँ पे आपका मेनली क्या फॉर्म हो गया, यहाँ पे ये are to carbon के साथ में जो सी ट्रिपल बॉन्ड एन का जो है फॉर्मेशन हो गया। मैं फिर से बताता हूँ, ये बॉन्ड इस तरीके से माइग्रेट किया है, यानी ये कार्बन एंड इस नाइट्रोजन के बीच में, बीच में जो है थ्री इस तरीके से बॉन्ड का जो है फॉर्मेशन हो जाएगा एंड आपका जो है are to का इस तरीके से फॉर्मेशन हो जाएगा। यहाँ पे ये आपका फॉर्मेशन हो जाएगा। सिमिलरली जो इस केसेस में क्या होगा, जब आपने आर थ्री लिया हुआ तो ये बॉन्ड ऐसे माइग्रेट करेगा एंड ये ओ एस टू इस तरीके से जो है लीव कर जाएगा। मतलब यहाँ पे देखो आर थ्री के साथ में इस तरीके से कार्बोकेटायन का फॉर्मेशन हो जाएगा एंड इस तरीके से जो है आर फोर के साथ में जो है यहाँ पे साइनाइड का जो है फॉर्मेशन हो जाएगा। अब इस केसेस में जो है आपके डिफरेंट प्रोडक्ट फॉर्म हो सकते हैं। या तो ये हो सकता है कि ये जो आर सी एन है ये यहाँ पे इस पे अटैक कर सकता है, यानी आपका क्या फॉर्म हो सकता है, ये देखो मैं यहाँ पे फॉर्म कर दिखाता हूँ आपको, एक फॉर्म कर बताता हूँ, बाकी यहाँ पे आप समझ जाओगे। ओके, देखो ये कुछ इस तरीके से ये आर वन है एंड ये इस तरीके से एंड यहाँ पे जो है आपका नाइट्रोजन एंड ये ट्रिपल बॉन्ड यहाँ पे कार्बन एंड यहाँ पे are and यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगा। ओके, अब नेक्स्ट केस में क्या होगा, जैसे आप वाटर लोगे ना तो वाटर जो है आपका यहाँ पे अटैक करेगा एंड ये ऊपर चला जाएगा। ओके, जैसे ही ये ऊपर चला जाएगा तो आपका क्या फॉर्मेशन हो जाएगा, यहाँ पे फिर से जो है डबल बॉन्ड ओ का यहाँ पे फॉर्मेशन होने वाला है, मतलब ये आपका जो है आर वन दिया हुआ है एंड इस तरीके से जो है ग्रुप आपके हैं एंड यहाँ पे ये नाइट्रोजन एंड ये कार्बन पे डबल बॉन्ड ओ एंड उसके बाद में जो है ये आर का, मतलब ये कंपाउंड का आपका जो है फॉर्मेशन हो जाने वाला है। मतलब इस तरीके से जो है आपकी रिएक्शंस होती है एंड उसी तरीके से ये यहाँ पे अटैक करके फॉर्म कर सकता है एंड ये यहाँ पे जो है अटैक करके फॉर्म कर सकता है। मतलब इस तरीके से जो है आपका यहाँ पे फॉर्मेशन जो है हो सकती है। इन चीज़ों का आप यहाँ पे ध्यान देना। अब देखो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शंस के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पे देखो कैम्फर के साथ में, तो कैम्फर के साथ में यहाँ पे देखो क्या है, जब आप कैम्फर को जब आप एन एच टू ओ एच दोगे तो यहाँ पर सबसे पहले क्या है एन एच टू ओ एच का जो है फॉर्मेशन हो जाएगा एंड फॉर्मेशन होने के बाद में जो है आपका इस तरीके से कंपाउंड फॉर्म होगा। कैसे होगा मैं बताता हूँ। सबसे पहले देखो यहाँ पे क्या है ना, यहाँ पे जैसे एन एच टू ओ एच का जो है फॉर्मेशन हो गया, अब यहाँ पे फिर से जो है Beckmann Fragmentation होगी because ये वाला जो कार्बन यहाँ पे नजर आ रहा है ये आपका थ्री डिग्री है एंड थ्री डिग्री होने के बाद में जो है यहाँ पे आपका Fragmentation हो जाएगा, मतलब ये जो बॉन्ड है इस तरीके से माइग्रेट कर जाएगा एंड ये जो है ओ एच के साथ में जो ए सी सी एल दिए हुए होंगे ना, तो ये आपका ओ ए सी में जो है कन्वर्ट कर देगा एंड इसे लिविंग ग्रुप बना देगा, तो यानी ये ग्रुप लीव कर जाएगा, मतलब ये जो है आपका कुछ इस तरीके से कंपाउंड फॉर्म कर जाएगा because जो है यहाँ पे ये बॉन्ड ब्रेक किया है तो यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज चलाएगा एंड यहाँ पे सी ट्रिपल बॉन्ड एन का जो है आपका फॉर्मेशन हो जाएगा। अब नेक्स्ट केस में क्या होगा, इस तरीके से जो है, इस तरीके से जो है यहाँ पे नाइट्रोजन जो है फिर से वापस अटैक नहीं करता है। यहाँ पे मेनली देखो इस रिंग को हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। यहाँ पे देखो ये जो आपका दिया हुआ ये फाइव मेंबर रिंग है जो कि हमने यहाँ पे लिख दिया, ओके। एंड उसके बाद में जो यहाँ पे जो थर्ड पोजीशन है, थर्ड पोजीशन में आपका इस तरीके से जो है सी ट्रिपल बॉन्ड एन का जो है फॉर्मेशन किया हुआ है। अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, यहाँ से इस तरीके से अल्कीन का फॉर्मेशन हो जाएगा, यहाँ पे हाइड्रोजन लिफ्ट करके एंड आपका जो है कंप्लीट कंपाउंड जो है प्रोडक्ट जो है आपका ये फॉर्म हो जाएगा। तो मेनली आपको जो है इस केसेस में जो है आपको मेनली ये चीज़ें जाननी थी, आपके मेनली फॉर्मेशन होते क्या हैं एंड जो इंटरमीडिएट्स होते हैं वो क्या होते हैं, मतलब इंटरमीडिएट जो है मेनली आपके कार्बोकेटायन होते हैं, ओके, कार्बोकेटायन होते हैं। एंड उसके साथ में जो है आपको कुछ और चीज़ें जो है मैंने बताया कि ये rearrangement होती है एंड ये ऑक्सीम के केसेस में होती है एंड यहाँ पे जो है साइक्लिक एमाइड का फॉर्मेशन होता है या फिर नॉर्मली एमाइड का जो है फॉर्मेशन होता है एंड इसमें जो है आपका क्या होता है, इसमें जो है शिफ्टिंग होती है, ओके, शिफ्टिंग होती है, rearrangement रिएक्शन होती है। तो कौन rearrangement टाइप का एग्जाम्पल है, इन चीज़ों के ऊपर में आपको एग्जाम्स में जो है क्वेश्चंस मिलते हैं, तो इन चीज़ों का जो है आप यहाँ पे ध्यान देना एंड उम्मीद है ये लेक्चर जो है आपको थोड़ी हद तक जो है हेल्पफुल रही होगी। तो मिलते हैं इस तरह की वीडियो साथ में नेक्स्ट के वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।